दोस्तों महाईशी रुसी में आज बनने वाली है एक बहुत ही इस्पेशल कचोड़ी इस्पेशल इसलिए है कि आप इसे कही महीने रखकर खा सकते हैं खाराब नहीं होगी बहुत ही क्रिस्पी बन कर तैयार होती है साथी जो टेस होता है लाजबाब होता है नॉर्मल जो कचोड़ी बनानी होती है या तो आलू से बनाते है या दाल से बनाते है लेकिन इतनी लाजबाब इतनी क्रिस्पी कचोड़ी आपने अप से पहले ट्राइ नहीं करेंगी आप इसे आलू की सबजी के साथ सर्फ कर सकते हैं तमैटो काचा भरे देनी की चटनिया चाए कॉफी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं तो चलिए फटाफर से यह हमेजिक रेसिपी स्टार्ट करते हैं वीडियो अच्छा लगी तो कमेंड जरूर करें हाई गाइस मैंकल प्रम हैशरी अपने चैनल हैशरी रस्टे में आप सभी करते हूं दोस्तों इस पेशल कचाड़ी के साथ बहुत ही सबजी बनाएंगे जिसे आप एक तम मिंटों में बना कर तयार कर लेंगे तो बस इसके लिए आपको जरूरत होगी सिर्फ एक टेबल स्प मैंने लिए हैं दो टमाटर बस टमाटर को अच्छे से वाश करने के बाद में रफली सा कट कर लें मिक्सी में ना चलाए ना बहुत जादा बारी कट करने की ज़रत है और टमाटर फटाफट पक जाए इसके लिए गया टेस के हिसाब से नमक आज की सबजी होने वाली है फ् ने लिए दा मिर्च के पावड़र कस्मीरी लाल मिर्च का पावडर 1 चमच चलाया रदी पावड़र आदर चमच में ले लिए प्रोब HK से हम टमाटरों को भून लेंगे और जैसे ही टमाटर भूने उसके अंदर गया एक टी स्पून जितना बेसन प्रंट्स आपको बेसन डालना भी जरूर है और बिल्कुल थोड़ा सा डालना है जिससे बस आपकी सबजी में बहुत ही अलग टेस्ट आएगा थूड़ी ग्रेव जाएं और मसाले को बढ़ी असा भूनते जाएं और अब फ्रंट्स आप देख सकते हैं मसाला काफी अच्छे से भून चुका है और रिलीज हो गया है हाडली मुझे डाई से तीन मिट का समय लगा है और मसाला परफेक्ट तैयार है सब्जी को बढ़िया टेस्ट और बहुत ही हमेजिंग होगा बहुत ही सिंपल सी सब्जी है बस दो आलो लिए उबाल लिया रफली सा पानी में ही तोड़ लिया और यह देखे सब्जी हमारी अर्मोस्ट ड़न हो चुकी है इसके बास सिर्फ आफ इसे दो से धाई मिनिट के लिए अच्छे से उबालने बहु बहुत ही स्पेशल मसाला कचोड़ी जिसे आप महीनों रखकर खा सकते हैं तो उसके लिए मैंने लिया डेल कब जितना नॉर्मल गया हूं का आठा आपके पास थोड़ा सा मोटा या थोड़ा सा बारीक जैसा भी आटा वह आप उसका इसके डाल कर सकते हैं और इस पे ढाल के बाद में आपको इसे खस्ता करने के लिए डालना होगा को कि आप समझ सकते हैं या तो आप तीन टेबल स्पून कुकिंग डाल दे और अगर ग्राम में डाप रहे हैं तो आप डाल सकते हैं पचास ग्राम जितना और वन फो टी स्पून मैंने लिया बेकिंग पाउडर य नहीं डालना है और नहीं आपको इसमें इनों का इस्तेमाल करना है और आप आरिये इसे बहुत ही बढ़िया सा मेक्स करने की प्रांट इसे आप जितना अच्छा मेक्स कर लेंगे आपकी कचोड़ी उतनी ही खस्ता बनेंगी तो आटा आप बहुत ही बढ़िया सा लगाएं तो बढ़िया लगाने के लिए पहले मौईन को अच्छे से मेक्स करने इसमें मौईन आपको बहुत ज़्यादा नहीं डालना है दौन हतेलियों के बीच में इस तरीके से आप मेक्स करते जाएं और थोड़ी देर में आप देखेंगे कि आपका जो आटा है काफी अच्छे से मेक्स हो जाएगा भुर भुरासा हो जाएगा तो उसके बाद आपको जो डो लगाना है वो नॉर्मल पानी के साथ लगाना है चाहें सर्दिया हो या गर्मिया हो इसका डो आप नॉर्मल पानी के साथ लगाएं और एक बार में डो को बहुत ज़दा मसले नहीं बसर रफली सा लगाया हाथों को कर लिया हलका सा चिकना डो के उपर अच्छे से लगाया और कवर करके 10 से 15 मिनिट के लिए एक साइट से रख दें और 10 से 15 मिनिट में आठा बढ़िया रैस कर लेगा आप करते हैं मसाले की तैयारी तो ये मैंने लिया दो टेबल स्पून जितना कोकिंग ओयल और इसमें गया टेस्ट के हिसाब से नमक और ये मैंने लिया आदा चम्म जितनी लाल मिर्च पाउडर आदा चम्म जितना हल्दी पाउडर और ये गया साथ 2 टेबल स्पून जितना सुखा धनिया और हाफ टेबल स्पून जितना अमचूर पाउडर और अबर गरम मसाला और साथ डिने कसूरी मैतीजी से तभी पर गरमकर लिया और अच्छे से करश कर लिया और यह देखिए बहुत ही मज़ेदार और एक दम चटपटी आपके स्टर्फिंग तैयार हो गई है तों इसा नहीं है स्ट्रफिंग लेगरार सकते हैं कोछ भी नहीं है भी मुझी नहीं आप मैध्यारर कच्वारी बनेगी एूत डिकनिक भी लिए सकते हैं अपिकनिक मेंकर शब्रूश्त और तो बस अब बार यह से बड़े हसा मसलने की तो एक मिनट तक आप इस तरीके से अच्छे से मसल लें जिसे आटा अच्छे से सैट हो जाएगा यह देखिए एक दम इसमूथ और बड़ी हसा आटा तयार है तो अब बार यह इसमें से डो बाल तोड़ने की तो जैसे हम नॉर्मली एक पूरी बनाते हैं उससे थोड़े छोटे छोटे आप इस तरीके से पेड़े तोड़कर तयार कर लें फ्रेंट्स इन कचोर्यों को बनाना बहुत आसान है क्योंकि इस ट्रफिंग तो आपकी जमर्जियों तब बना कर रख सकते हैं और उसके बार ए सिर्फ आदा चमर्जियों आपको स्टफिंग डालनी है और सिर्फ आधा चमर्जियों से आपकी कचोड़ी बहुत मज़ेदार बनेंगी क्योंकि फ्रांट्स से यह मसाले की मसालेदार कचोड़ी इसलिए स्टफिंग अगर आपने ज़्यादा डाली तो काफी तीक ही से तो आप इस तरीके से थोड़ा सा इसे प्रैस करते जाएं और आप देखेंगे कि आपकी एक बढ़ा सी कचौरी तयार हो जाएगी तो एक और बना लेते हैं थोड़ा सा बढ़ा किया कटूरी की शेप दी और इस तरीके से चुड़नेटे बनाते हुए आप बिल्कूल अची स मेरे से सिक्यार कर ले तो हैना फ्रांंस करणनेЕ का एक दम बढ़िया तरीका न आपको आलू की पिथी अपना को दाल की पिथी तैयार करनी चार्षी और करने वाली थाम फशिजाने ऑलसे ने कुछक आपकिस दाले स्वालियां तराब और कि भीने की हैं नी के चौकिंक जाएं आप उतनी कचोडियां डाल दीजिए क्योंकि कचोडियों को सीखने में फ्रांट्स थोड़ा सा समय लगता है तभी कचोडियां प्रॉपर खस्ता बनके तयार होती हैं तो डालने के तुरंद बाद आप इसे टर्ना करें एक चममच ले ले और अलको उपर डालती कचोडियां पर्फेक्ट तयार होती हैं तो बस उलट प्लेट करें ने बड़े सा सेख लेते हैं और यह देखिए क्या बड़े आसी देखने से पता है कि काफी क्रिस्पी बनकर तयार हुए है तो चलिए इन्हें कर लेते हैं डेश आउट और उसके बार बारी आगई प्ले प्लेटिंग भी कर लेते हैं तो सबसे पहले रखिए फटाफट वाली बहुत ही मज़ेदार मिर्चालू की सबजी और यह रखिए हरे दिन्य की चटनी और यह गई अपनी मज़ेदार सी कचोड़ियां और आप देख सकते हैं कि बहुत ही क्रिस्पी बनकर तयार हुए है औ तो मुझे उमीद है दोस्तों आप लोगों को रेसिपी बहुत अच्छी लेगी होगी तुछे लिए मैं तो टेस्ट कर लेती हूं कि बहुत ही शांदार बहुत ही अमेजिंग बनकर तयार हुए है टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया है वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंड चरूर करें और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर लें गर्ला कर घुरा, घृट말 by आंच्छी सब्स्कारा करें